नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा वीडियो BABY vocabulary से रिलेटेड है। हमने प्रयास किया है इसमें सभी प्रकार के जो वर्ड्स हैं उनको कवर करने का। आपकी जो vocabulary है उसमें काफ़ी एनहांस होगा। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट वर्ड है बेबी या इन्फेंट। बेबी या इन्फेंट शिशु को कहा जाता है। बेबी बॉय, बेबी बॉय बच्चे को कहा जाता है। बेबी गर्ल, बेबी गर्ल बच्ची को कहा जाता है। नियोनेट, नियोनेट नवजात शिशु जो जीरो से अट्ठाईस दिन तक का हो उस बच्चे को कहा जाता है। Newborn baby, newborn baby नवजात शिशु को कहा जाता है। टोडलर, टोडलर नन्हा बच्चा जो अभी चलना सीख रहा है उसे कहा जाता है। क्रॉल, क्रॉल रेंग कर चलने को कहा जाता है। बच्चे जब चलना सीखते हैं तो सबसे पहले क्रॉलिंग करना सीखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है फीडिंग या नर्सिंग बोतल। फीडिंग या नर्सिंग बोतल बच्चे को जो दूध पिलाने की बोतल होती है उसे कहा जाता है। टीट या निपल, टीट या निपल रबर की निपल ये बच्चे की जो दूध पिलाने की बोतल होती है उस पर लगी हुई होती है। नेक्स्ट वर्ड है bottle feed. Bottle feed, bottle feed कहा जाता है। बोतल से जो बच्चे को फीडिंग कराते हैं, जो दूध पिलाते हैं, उसे बोतल फीडिंग कहते हैं या बोतल फीड कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ब्रेस्ट फीड। ब्रेस्ट फीड जब माँ अपने बच्चे को अपना दूध पिलाती है अपने ब्रेस्ट से तो उसे ब्रेस्ट फीडिंग कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है पेसीफायर या डमी। पेसीफायर या डमी, ये जो निपल होती है इसमें बोतल नहीं लगी होती, दूध भी नहीं होता, इसे हिंदी में चूसनी कहते हैं। और ये बच्चे के मुंह में इसलिए डाली जाती है कि बच्चा उसको चूसता रहता है और वो शांत रहता है, रोता नहीं है। जनरली ऐसा आपने भी किया होगा जब बच्चे होंगे आप, या फिर आपने अपना अंगूठा चूसा होगा, तो इसे पेसीफायर या डमी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बिब।
बिब कहते हैं गतिया को। यह एक एप्रोन जैसा होता है, इसे बच्चे को खाना खाते समय पहनाया जाता है जिससे कि उसके कपड़े गंदे नहीं होते और देखने में ये एप्रोन जैसा लगता है। नेक्स्ट वर्ड है ललवी। ललवी उस गाने को कहा जाता है जो बच्चे को सुलाने के लिए गाया जाता है, इसे लोरी कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है लेप। लेप कहा जाता है गोद को, जिस प्रकार से आप पिक्चर में देख सकते हैं। क्रेडल। क्रेडल, क्रेडल कहा जाता है पालने को। रेटल। रेटल, रेटल कहा जाता है झुंझुना को। नेक्स्ट वर्ड है टेडी या टेडी बियर। टेडी या टेडी बियर बच्चों का भालू जैसा दिखाई देने वाला खिलौना, ये भालू की तरह दिखाई देता है। नेक्स्ट वर्ड है डॉल। डॉल कहा जाता है गुड़िया को। यह एक खिलौना है जिससे लड़कियां जनरली खेला करती हैं। नेक्स्ट वर्ड है पुश चेयर या बग्गी। पुश चेयर या बग्गी यह एक पहिएदार गाड़ी होती है जिसमें बच्चे को बिठा के बाहर जाते हैं तो ले जाया जाता है। नेक्स्ट वर्ड है बेबी कैरियर। बेबी कैरियर यह एक कंगारू के पेट के नीचे लगी थैली जैसा होता है। इसे घर से बाहर जाते समय बेबी को साथ ले जाने के लिए पहना जाता है, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं। डायपर या नेपी। डायपर या नेपी लंगोट को कहा जाता है। आजकल इसका यूज़ काफ़ी किया जाता है जिससे कि बच्चों को टॉयलेट करने पे गीला महसूस नहीं होता। नेक्स्ट वर्ड है मसाज। मसाज का मतलब होता है मालिश करना, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं बच्चे की जो बॉडी पार्ट्स हैं उनकी मसाज की जा रही है। नेक्स्ट वर्ड है स्वेडल ब्लैंकेट। स्वेडल ब्लैंकेट यह एक कंबल होती है जो बच्चे को सर्दी से बचाने के लिए उड़ाई जाती है। नेक्स्ट वर्ड है ऑनसीए। ऑनसीए यह एक प्रकार का बेबी क्लॉथ होता है जो एक ही पीस में होता है, इसके दो अलग-अलग पार्ट नहीं होते, जैसा कि आप एक पिक्चर में देख सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है बूटी। बूटी, बूटी कहा जाता है ऊन से बनी हुई जूतियों को।
फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।